नमस्कार, Himachal Abhi Abhi का खास कार्यक्रम Charcha abhi abhi देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ जयप्रकाश तोमर। Charcha abhi abhi वही कार्यक्रम जिसमें हम आज की दिन भर की बड़ी खबरों पर चर्चा करते हैं और जिसमें सीधे तौर पर आप भी जुड़ सकते हैं। कमेंट कर आप भी अपनी राय रखें, उन सवालों को, आपकी प्रतिक्रियाओं को हम अपने दर्शकों तक पहुंचाएंगे, आप तक पहुंचाएंगे। और Charcha abhi abhi कार्यक्रम में आज भी मेरे साथ हर रोज की तरह मेरे सहयोगी आशीष भरमोरिया जी। आशीष जी, स्वागत हिमाचल विधानसभा के बजट सत्र से ही करेंगे।
जी जी।
आज तीसरा दिन था और तीसरा दिन भी कहीं ना कहीं गर्म माहौल सदन में रहा। वो चाहे विपक्ष के जो पांच निलंबित विधायक हैं उनको हम लेकर देखें कि लगातार तीसरे दिन या दूसरे दिन हम कहें बाहर उनका धरना जारी है और अंदर आज भी कार्रवाई चली, बाकी विधायक अंदर गए। हमने दो तीन दिन पहले चर्चा की कि क्या वो विधायक अंदर जाकर कार्रवाई चलने देंगे या वो भी बाहर रहेंगे, लेकिन वो जा रहे हैं फिर वापस आकर वहीं बैठ रहे हैं। किस तरीके से देखते हैं आज की जो कार्रवाई हुई और वहाँ पर जो विधानसभा की कार्रवाई में आज अनु, अनु जो है सी, सीएम आज भी जो है उन्होंने सख्त लहजे में विपक्ष को कहा, जबकि कुछ बीच में मजाक भी चला जो है, जैसे आशा कुमारी ने जो है हंसराज जी को उपाध्यक्ष उपाध्यक्ष है जो जो उन, उनको कहा कि ये मेरे बेटे समान है और बाहर जाकर मैं इनके कान खींचूंगी। तो इस तरीके का आज गतिरोध चला रहा। किस तरीके से आज का दिन को आप देखते हैं?
देखिए, चलिए आज के बजट सत्र के तीसरे दिन की शुरुआत शुरू से ही करते हैं।
जी बिल्कुल।
आज कांग्रेस की ओर से दो बार वॉकआउट किया गया है, पूरे सदन से दो बार वॉकआउट हुआ है।
जी
इसके अलावा मेन मुद्दे की बात जो है, घूम फिर कर पते की बात वही है कि राज्यपाल प्रकरण, राज्यपाल के साथ जो बदसलूकी हुई, धक्का मुक्की हुई, सारी बात आज भी घूम फिर कर वहीं पर आई।
जी बिल्कुल। जी जी
आज जैसे ही सदन शुरू हुआ तो अब क्योंकि नेता प्रतिपक्ष तो है नहीं, तो उनकी जगह अब आज Sukhvinder Singh Sukhu point of order लेके आए, यानी ध्यानाकर्षण प्रस्ताव, और उस पर चर्चा करने की मांग की।
जी जी।
ये पॉइंट ऑफ ऑर्डर क्या था कि जो निलंबन हुआ है कांग्रेस के पांच विधायकों का, नेता प्रतिपक्ष सहित, उस पर चर्चा की जाए और निलंबन वापस लिया जाए।
जी।
इस पर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने बात कही।
जी
इसके बाद आशा कुमारी जी ने भी कहा, सीएम और संसदीय कार्य मंत्री सुरेश भारद्वाज ने भी जवाब दिया।
जी
सुरेश भारद्वाज ने दो टूक कहा है कि पहले माफी मांगे फिर निलंबन पर विचार कर लिया जाएगा।
जी जी बिल्कुल।
क्योंकि देखिए, सरकार तो निलंबन वापस लेने के लिए एक तरह से जो मूड भांपा जा रहा है सरकार का, सरकार निलंबन वापस लेने के लिए तैयार है, लेकिन बात सारी कहां पर अटक रही है?
जी जी।
बात सिर्फ वहीं पर अटकी पड़ी है कि कांग्रेस जाकर, विधायक जाकर माफी क्यों नहीं मांगते।
जी जी
नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री बार बार कह रहे थे कि हम क्यों माफी मांगे, पहले तो उन्हें जाना चाहिए था कांग्रेस को, बीजेपी को जाना चाहिए था राज्यपाल महोदय के पास और माफी मांगनी चाहिए थी।
जी।
तो आज तो दो टुक सीएम जयराम ठाकुर ने हाउस में बताया कि हम तो उसी दिन जाकर माफ़ी मांग चुके हैं। सीएम जयराम ने ठाकुर ने कहा कि जो कुछ भी उस दिन घटनाक्रम हुआ वो सारा घटनाक्रम राज्यपाल महोदय के परिवार वालों ने भी देखा और हमने जाकर राज्यपाल महोदय और उनके परिवार से भी खेद जताया और माफ़ी मांगी है।
जी। जी।
अब वही है ना, सरकार तो इस मामले को पहले से फ्रंट फुट फ्रंट फुट पर खेल रही थी और अब भी वो फ्रंट फुट फुट पर ही है।
जी। जी।
देखिए अब सर, सरकार ने सीएम जयराम ठाकुर ने बोल दिया कि हम माफ़ी मांग चुके हैं और मुझे तो लगता है कहीं ना कहीं कोई दर्शक देख रहा है तो वो भी हमें कमेंट कर कर बताएं कि इस पूरे मामले को लेकर विपक्ष अब बहुत ही एक तो बैकफुट में चला गया है, उसके अलावा देर भी काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है।
जी।
देखिए आप 26 तारीख का घटनाक्रम है सारा और मुकेश अग्निहोत्री ये कहते रहे कि हमने क्या किया, हमने क्या किया, और माफ़ी तो बीजेपी को मांगनी चाहिए और बीजेपी के मंत्रियों को मांगनी चाहिए। तो सरकार तो साफ तौर पर कह रही है कि हमने तो उसी दिन माफ़ी जाकर मांग ली और खेद खेद जताया। तो इस मामले में कहीं ढीला और लीपापोती तो अब हो रही है।
जी आशीष जी, आज कई दिनों बाद जो है जो पूर्व मुख्यमंत्री है वीरभद्र सिंह, उनका भी बयान सामने आया। उन्होंने जो जब मैं उनका बयान सुन रहा था, उन्होंने ये कहा कि विपक्ष का काम सरकार की नाकामियों को बताना है और विपक्ष की, उन्होंने छोटी मोटी भी कहा, उन्होंने कि छोटी मोटी बातों को विपक्ष की इतना तूल नहीं देना चाहिए।
देखिए अब देखिए एक तो मैं आपको दो बातें क्लियर कर देता हूँ कि एक तो खुद उनकी काफ़ी ज़्यादा एज हो गई है पूर्व मुख्यमंत्री की, स्वास्थ्य कारणों के चलते वो सत्र में शामिल नहीं हो पाते हैं, लेकिन उनकी राय गाहे बगाहे आती रहती है और ये तो घटनाक्रम खैर काफ़ी ज़्यादा बड़ा था।
जी। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी। जी।
एक एक स्टेटमेंट उनकी पूरे घटनाक्रम के शाम को ही आ चुकी थी, क्योंकि जिस तरह बार बार कांग्रेस खेमे में आपस में खींचतान चली है पदों को लेकर और कश्मकश है कि कौन ऊपर जाए, कौन ऊपर जाएगा, कैसे जाएगा, तो उस दिन ही पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह ने साफ किया था कि नेता प्रतिपक्ष को हटाने की ज़रूरत नहीं है, वो अच्छा काम कर रहे हैं।
जी। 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 जी।
तो आज फिर उन्होंने यही बात कही है कि देखिए जो कुछ भी हुआ हो जाता है, लेकिन उन्होंने भी मामले को लेकर ये इतना ही कहा कि देखिए निलंबन वापस ले, ले लेना चाहिए।
जी।
मैं फिर वही बोल रहा हूं कि सरकार पूरी तरह से निलंबन वापस लेने के मोड में है और संसदीय कार्य मंत्री सुरेश भारद्वाज ने भी वही बात कही। उनके शब्दों में एक साफ मैसेज था कि आप कांग्रेस बिना शर्त के कांग्रेस के विधायक राज्यपाल महोदय से माफ़ी मांगें और हम निलंबन वापस लेने पर विचार करेंगे।
जी।
निलंबन वापस में तो कोई देरी नहीं होगी।
जी।
इसके अलावा जो आज का जो घटनाक्रम जेपीजी बहुत ही फिर से वही रहा रोचक, जैसा कि हम बात तो करते हैं वॉकआउट वॉकआउट, आज विपक्ष ने फिर वॉकआउट किया है, कांग्रेस ने दो बार वॉकआउट किया है। लेकिन एक बड़ा घटनाक्रम आज ये देखने को मिला कि जैसा 26 तारीख को माहौल पैदा हुआ था और धक्का मुक्की तो हो गई थी उस दिन, आज भी कुछ उसी तरह के हालात फिर से पैदा हो गए थे।
जी। जी।
आज विधानसभा उपाध्यक्ष हंसराज और शिमला ग्रामीण से विधायक विक्रमादित्य के बीच में काफी ज्यादा गहमा गहमी देखने को मिली है।
जी विक्रम। जी।
दरअसल हुआ क्या है आज पूरे सेशन में, जब बार बार जो कि विपक्ष पहले से सवाल उठा रहा है कि धक्का मुक्की के सभी वीडियो देख रहे हैं, उसमें तो विधानसभा उपाध्यक्ष हंसराज भी शामिल थे, तो उन पर कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही।
जी। जी।
बार बार जब उनका नाम लिया जा रहा था तो और वो बोलने के लिए जब खड़े हुए, इस बीच विक्रमादित्य सिंह अपनी सीट से उठकर उनके पास गए।
जी।
इसके अलावा जो आरोप हंसराज ने लगाया है विक्रमादित्य के ऊपर, उन्होंने भाई उन्हें एक तरह से सीधी सीधी धमकी दी है।
जी। जी।
धमकी क्या दी? धमकी ये दी कि आ, आप शिमला में रहते हो, देख लो, बैठ जाओ, इस तरह की बात हुई। और उस दौरान इतनी ज़्यादा गहमा गहमी हुई, उस दौरान इतना ज़्यादा माहौल टेंस हो गया कि फिर से वो हाथापाई जैसा वाला माहौल एकदम से बन गया।
जी। और उन्होंने कहीं ना कहीं स्पीकर से ये भी कहा कि इन्होंने मेरे संवैधानिक पद का अपमान किया है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, संवैधानिक पद देखिए अब क्योंकि बीजेपी इस पूरे मुद्दे पर फ्रंट फुट पर पहले से खेल रही है, तो उसने अब देखिए कैसे टैकल किया जाएगा, क्योंकि विधानसभा के उपाध्यक्ष भी हंसराज हैं, विधायक तो हैं ही हैं, लेकिन वो उपाध्यक्ष भी हैं, यानी कि वो चेयर भी करते हैं।
जी। जी।
जब विधानसभा अध्यक्ष मौजूद नहीं होते हैं सदन में तो वही चेयर करते हैं, तो वो अपने आप में संवैधानिक पोस्ट है विधानसभा उपाध्यक्ष की भी।
जी। जी।
तो उन्होंने उस मामले को लेकर सीधे तौर पर हमला बोला और सदन में उन्होंने ये बात भी रखी कि मुझे जान का खतरा है, मुझे एनएसयूआई की तरफ से साफ तौर पर हंसराज ने कहा है कि मुझे एनएसयूआई की ओर से लाइफ थ्रेट किए जा रहे हैं, क्योंकि मुझे उन्होंने कहा कि मुझे व्यक्तिगत तौर पर डर नहीं लगता, मैं डरता नहीं हूं, लेकिन मेरा परिवार भी शिमला में रहता है और मुझे ये डरा रहे हैं और मुझे धमकियां दे रहे हैं, तुम्हें तुझे मार देंगे, ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे।
जी। जी, उन्होंने बिल्कुल नाम लेकर कहा है। जी। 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 जी।
क्योंकि ये बहुत सीरियस सीरियस बात है।
जी।
हम विधानसभा में अगर इन बातों को लेकर बहस करेंगे तो फिर जनता के मुद्दों को लेकर कब बहस होगी, आप मुझे बताइए जरा।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और कहीं ना कहीं विक्रमादित्य सिंह ने भी डिप्टी स्पीकर पर अपशब्द करने के आरोप लगाए हैं और उन्होंने ये कहा कि हंसराज जो है वो मर्यादा भूल चुके हैं। खैर आशीष जी, कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री ने भी आज सख्त लहजे में कहा, उन्होंने ये तक कहा कि कांग्रेस के लोग पूर्व में पूर्व मुख्यमंत्री शांता कुमार का हाथ तोड़ चुके हैं, भाजपा कार्यालय पर हमला और पत्थरबाजी कर चुके हैं, जिसमें एक कार्यकर्ता की आंख आंख तक चली गई थी और बाद में विपक्ष ने सदन और अब विपक्ष इसी तरह की हरकत कर रहा है। तो कहीं ना कहीं सीएम भी कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं पिछले तीन दिनों से बिल्कुल सख्त लहजे में वो अपनी बात रख रहे हैं।
जी बिल्कुल, जैसे मैंने आपको बताया कि देखिए उन्होंने पूरे विक्रमादित्य के व्यवहार को अनुचित करार दिया और कहा कि ये इस तरह से तो बर्दाश्त नहीं करेंगे हम भी।
जी बिल्कुल।
और मैं आपको सीधे तौर पर कहूँ कि हालांकि सुरेश भारद्वाज यहाँ पर नरम होते हुए दिखे, उन्होंने कहा संसदीय कार्य मंत्री ने कि आप माफ़ी मांगिए और बिना शर्त बिना शर्त आपका निलंबन, बिना शर्त माफ़ी मांगिए और निलंबन वापस लेंगे।
जी। जी हम बिल्कुल बिल्कुल। जी, और ये बात सीएम ने बाहर जब पत्रकार वार्ता में आए थे तब उन्होंने भी कही थी कि हमारा दिल बहुत बड़ा है।
लेकिन सीएम के रवैये को आप देखेंगे, उनकी स्टेटमेंट आज जो विधानसभा में दी, दी उन्होंने, उसमें देखेंगे तो उसमें काफी ज्यादा तलखी दिखी।
जी बिल्कुल। जी।
उन्होंने कहा कि कांग्रेस को तो माफी मांगनी चाहिए और उन्हें कहना ये भी स्वीकार करना चाहिए कि आगे से वो इस तरह की हरकतें नहीं करेंगे।
जी। जी।
मतलब वो तो काफी ज्यादा ओवरटेक करने में लगे हुए हैं पूरे मुद्दे को, ताकि किसी भी एंगल से विपक्ष को छोड़ा ना जाए, क्योंकि मैं पहले बार बार कह रहा हूं, ये मैंने पहले भी कहा है कि हर सत्र में हम देखते हैं कि सरकार को घेरा जाता है और सरकार को बैकफुट पर विपक्ष लाती है किसी ना किसी मुद्दे पर।
जी।
ये पहली बार अपने आप में रोचक चीज देखने को मिल रही है कि यहाँ पर विपक्ष बैकफुट में गया हुआ है और विपक्ष के पांच विधायकों का एक तो बहुत ही कम नंबर है, आपके पास इतना नंबर भी नहीं है कि लीडर ऑफ ऑपोजिशन आपको मिल सकता था, लेकिन फिर भी सरकार ने दिया है। इसके बावजूद अब पांच विधायक और आपके चले गए हैं, तो घेरने के लिए मुद्दा मुद्दे देखिए आप कैसे हैं। और उसमें भी मैं इसमें देखिए जो सदन होता है, खैर वो तो जनता के मुद्दों के लिए होता है तथा कथित तौर पर, लेकिन उसमें आप पॉलिटिक्स साफ तौर पर देख सकते हैं और पॉलिटिक्स ही हावी रहती है। देखिए कांग्रेस के लीडर ऑफ ऑपोजिशन पर पहले ही उनके अंदर लग चल रहा है, तो सुक्खू मामले को लेकर आज खेद जता रहे हैं। देखिए आप पॉलिटिक्स को समझने की कोशिश कीजिए, मामले को लेकर वो सुक्खू खेद जता रहे हैं, हालांकि वो ये भी कह रहे हैं कि इसके लिए सिर्फ हम ही जिम्मेदार नहीं है, आपके विधायकों ने धक्का मुक्की की, आप भी उतने ही जिम्मेदार हैं, सिर्फ हमारे ऊपर जिम्मेदारी मत डाली जाए। लेकिन बाहर जो विधायक निलंबित हुए हैं वो तो खेद जताने को भी तैयार नहीं है। तो आप इससे देख सकते हैं कि कांग्रेस के भीतर चल क्या रहा है, वो अपने आप में ही एकमत नहीं है। आज सुक्खू ने, ने सुखविंदर सिंह सुक्खू ने खेद जताया बाकायदा, हालांकि उन्होंने कहा कि दोनों पक्ष इसके लिए बराबर जिम्मेदार हैं, लेकिन बाहर आप स्टेटमेंट देखेंगे, बाहर अग्निहोत्री कुछ और स्टेटमेंट दे रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम क्यों माफी मांगे, वो बीजेपी वाले पहले जाएं माफी मांगने, सरकार के मंत्री जाएं, सीएम जाएं। तो आप देख सकते हैं कि कांग्रेस के बीच में क्या खिचड़ी पक रही है और इन सब के बीच में जनता के मुद्दे कहीं ना कहीं गौण हो जाते हैं, जिसका हमें हमेशा दुख रहेगा। और हम तो कहेंगे लोगों से कि जनता बार बार नेताओं से सवाल करे कि जब सत्र लगा है, हमारा पैसा है उसमें लगा हुआ, उसमें खर्च हो रहा है, एक अच्छी खासी राशि खर्च होती है जनाब, तो हमारे मुद्दों को उठाने की बजाय ये वॉकआउट और आपसी, जैसे आज फिर से वो सदन के बीच में काफ़ी गहमा गहमी हो गई दो विधायकों के बीच में और विधानसभा उपाध्यक्ष के बीच में, तो ये चल क्या रहा है सारा
जी। और जी बिल्कुल आशीष जी, कहीं ना कहीं आपने जैसे कहा कि कांग्रेस के अंदर आपस में ही एकमत नहीं बन पा रहा है, इसी से जुड़ा यह है कि हमने देखा कि कोई नेता बिल्कुल सख्त लहजे में है, कोई अब हम हम बात अगर आशा कुमारी की की करें तो उन्होंने आज काफ़ी ज़्यादा मजाक के लहजे में बात किया, मैंने पहले भी कहा, लेकिन उन्होंने कहीं ना कहीं सुरेश भारद्वाज को भी पढ़े लिखे मामा जी कहकर संबोधित किया। उन्होंने कहा कि जिस दिन ये घटना हुई उस दिन पढ़े लिखे मामा जी क्या कर रहे थे। तो आशा कुमारी का इस तरीके का सुक्खू का आपने बताया, आपस में तालमेल अगर कांग्रेस का इसमें नहीं है, और वीरभद्र सिंह की आपने आज पूरी पैनी नज़र इस पर बनाई रखी तीसरे दिन पे भी, तो वीरभद्र सिंह ने कहा कि मैं खुद मुख्यमंत्री से अपील करूंगा जाकर, खुद मैं मुख्यमंत्री से इस विषय में बात करूंगा कि सत्र को दोनों पक्ष बैठकर अच्छी तरह से चलाएं ताकि लोगों की बात हो। तो क्या लगता है कि क्या आगामी दिनों में हमें इसी तरीके से ये पांच विधायक बाहर धरने पे बैठे रहेंगे, अंदर इस तरीके से चला रहेगा? लगता है कि क्या दो चार दिनों में इस तरीके से, जिस तरीके से बयान आज हल्के फुल्के मजाकिया अंदाज में कहें, कोई खेद जता रहा है कि दो चार दिनों में कुछ इससे रास्ता निकल सकता है?
देखिए, मेरा मेरा अपना जहाँ तक पर्सनल मानना है और मैं जो चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहा हूँ, ये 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 टिप्पणी मेरी व्यक्तिगत टिप्पणी है जो मेरी ऑब्जर्वेशन अभी तक हुई है। मुझे लगता है कि ये डेडलॉक तो टूट जाना चाहिए था अभी तक। ये डेडलॉक क्यों नहीं टूट पा रहा है? क्योंकि विपक्ष के में एकजुटता नहीं दिखाई दे रही है।
यही बात,
विपक्ष में एकजुटता नहीं दिखाई दे रही है, उसी वजह से ये डेडलॉक नहीं टूट पा रहा है। अब देखिए आप, क्योंकि अंतर है अंतर है स्टेटमेंट में, वो खेद भी जता रहे हैं अंदर सुक्खू जी, बाहर से तो खेद जताने की तो बात ही नहीं दूर दूर तक की जा रही है। सुक्खू बैलेंस जैसी स्टेटमेंट सदन के अंदर दे रहे हैं कि हम खेद भी जताते हैं, लेकिन जो कुछ हुआ दुर्भाग्यपूर्ण हुआ, लेकिन इसके लिए बीजेपी वाले भी उतने जिम्मेदार हैं, हमारे ऊपर नहीं थोपा जाए। उधर आप बाहर स्टेटमेंट देखें तो बाहर स्टेटमेंट ही कुछ और चल रही है। तो इससे साफ दिख रहा है कि कांग्रेस के जो विधायक है, लीडर ऑफ ऑपोजिशन है और दूसरे विधायक हैं, उनमें एकजुटता नहीं है, वरना इन इन स्टेटमेंट में इतना बड़ा अंतर आना तो लाजमी नहीं था और ये डेडलॉक अभी तक तो खत्म हो जाना चाहिए था। और कांग्रेस को भी जाके मुझे लगता है अब माफी मांगने भी जाएंगे तो भी शायद, खैर देर तो बहुत ज़्यादा होगी है, लेकिन चले जाना चाहिए था, क्योंकि आप अंततः जन, जनता के मुद्दों को लेकर आपको बहस करनी है। एक निलंबन वो कह रहे हैं कि मुद्दा नहीं है, धक्का मुक्की उन्होंने की, देखिए जो होना था वो हो चुका है, वीडियो सबने देखी है, सब जो अगर पार्टी लाइन से हट कर देखे तो गलती सबको पता है कि दोनों तरफ से हुई थी, ऐसा नहीं था एक तरफ से कुछ भी रहा तो। लेकिन फिर भी अब आगे बढ़ना है क्योंकि जनता के मुद्दे हैं, जनता के मुद्दे उठाने हैं। आप बार बार कहते हैं, जब पिछली बार आपका विंटर सेशन कोरोना के लिए ऑर्गेनाइज नहीं किया, कोरोना के कारण सेंटर में भी नहीं किया था, सरकार ने भी नहीं किया, सरकार ने तो उस दौरान देखिए आप जब सत्र नहीं हुआ था तो कैसे कैसे लगे रहे विधायक विपक्ष के कह रहे थे कि ये तो लोकतंत्र की हत्या है, ये तो भाग रहे हैं, ये तो डर रहे हैं, सरकार इतने इंतजाम नहीं कर सकती, इस सदन में जो है वो जनता के मुद्दों पर बात होती है, उठाए जाते हैं। जब उस तरह की बातें आप पहले करते हैं और जब सत्र चलता है तो आपका एक दोहरा चरित्र देखने को मिलता है कि अब तो कुछ और ही चल रहा है, वहां पर वॉकआउट चल रहा है, हंगामा चल रहा है। आज भी विक्रमादित्य सिंह और हंसराज जी के बीच में काफी ज्यादा हो गया। तो हमें इन चीजों के बारे में गौर करना होगा, जनता को गौर करना होगा। तब तक गौर नहीं करेंगे तब तक काम नहीं बनेगा।
जी, और इस बीच हमारे काफ़ी दर्शक भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हम मैं आपसे भी चाहूँगा कि आप भी अपनी राय रखें, अपनी बात कहें, आप या अपना सवाल रखें या जो आपकी प्रतिक्रिया है वो ज़रूर दें। आशीष जी, सुखविंदर सिंह सुक्खू की जब बात हो रही है तो आज जब उन्होंने पॉइंट ऑफ ऑर्डर के तहत अपने पांच निलंबित विधायकों का मामला उठाया, तो ये उस दौरान की ही बात है कि हंसराज और उधर से सत्ता पक्ष के लोग भी हो हल्ला करने लगे। ये उस दौरान की बात है। तो और उसके बाद जब सीएम ये कहते हैं कि राज्यपाल की बार बार वो यही कहते हैं कि पहले से ये योजना बनाई गई थी और इससे पहले हमने कल देखा मुकेश अग्निहोत्री ने तो मुख्यमंत्री साहब को ही जो है मास्टरमाइंड बता दिया था।
जी जी बिल्कुल, पूरे घटनाक्रम को लेकर देखिए अब राजनीति तो <clears throat> क्योंकि विपक्ष को घेरा घेरा जा चुका है तो विपक्ष के पास अब नया मुद्दा क्या है?
जी।
नया मुद्दा यही है कि सीधा सीएम पर अटैक किया जाए।
जी। जी।
तो अग्निहोत्री ने पूरे उसमें कहा कि भाई देखिए इस सारा कार्यक्रम तो मुख्यमंत्री का किया धरा है, मतलब प्री प्लान है।
जी। जी। बिल्कुल।
देखिए ये आरोप प्रत्यारोप की राजनीति बेहद छोटी जैसी राजनीति होती है, क्योंकि देखिए हम धीरे धीरे युवा ज़्यादा जागरूक हो रहे हैं।
जी। जी। जी।
अभी तक हम पूरी तरह जागरूक नहीं है युवा, लेकिन धीरे धीरे तो चीज़ें में बदलाव आ ही रहा है।
जी।
आप कब तक ऐसे इस इन चीज़ों से काम चलाकर चलते रहेंगे?
जी।
इस चीज़ से ज़्यादा कुछ बनने वाला विपक्ष का भी नहीं है, सरकार के लिए तो और ज़्यादा आसानी हो चुकी है।
जी।
क्योंकि देखिए अगर मान लीजिए सरकार का ट्रैप था सारा, तो आप फंसे तो आप उस ट्रैप में ना।
जी। जी बिल्कुल।
आपकी बात हम मान लेते हैं, मुकेश अग्निहोत्री जी की बात हम मान लेते हैं कि ये सारी तो साजिश थी, मुख्यमंत्री जी ने किया करवाया सब कुछ, तो ठीक है मान लिया, उन आपकी बात मान लेते हैं कि उन्होंने करवाया, लेकिन आप उस जाल में तो फंस गए।
जी। जी। जी बिल्कुल।
यही तो काम है आपका। आप जनता के मुद्दे अब देखिए, अब अब वो तो इसी लड़ाई में फंसे हुए हैं, सरकार को घेरने के लिए मुद्दा ही नहीं मिल रहा है इनको।
जी। जी। जी।
अब तो वो देखना चाहिए ना अब कि क्या चल रहा है सारा विपक्ष का।
जी। जी बिल्कुल। खैर यहाँ तक कि अगर हम जो है आशीष जी सोशल मीडिया पर जिस तरीके से परसों से जो चल रहा है उसी का जिक्र आज विक्रमादित्य सिंह ने डिप्टी स्पीकर पर जो है उन्होंने कहा कि हंसराज ने कहा कि मुझे इस पर भी अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया जा रहा है सोशल मीडिया पर। खैर सोशल मीडिया पर हर कोई कुछ भी लिख सकता है, लेकिन उन्होंने जिस तरीके से एनएसयूआई पर नाम रखकर जिस तरीके से उन्होंने किया और एबीवीपी भी कहीं ना कहीं जो है वो धरना प्रदर्शन या बीजेपी के भी आज भी जारी रहे। आज तो कांग्रेस भी कहीं कहीं सड़कों पर दिखी हमें।
जी जी, कांग्रेस अब प्रदर्शन में आ रही है, लेकिन लेट होगी काफी।
जी। जी।
मैं बोल नहीं रहा हूँ, बीजेपी ने इतनी जल्दी मुद्दे को हाईजैक कर लिया और इतनी जल्दी प्रचारित कर लिया, अब कांग्रेस के नेता अब निकल कर सामने आ रहे हैं।
जी। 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 तो कहीं ना कहीं अब हम कह सकते हैं कि सड़क पर अब तमाशा।
जी बिल्कुल कह सकते हैं आप सड़क पर तमाशा कि देखिए बात जहां होनी थी महंगाई की, जैसे बार बार मुकेश अग्निहोत्री भी कह रहे हैं ना, बात होनी थी महंगाई की, बात होनी थी पेट्रोल डीजल के रेट्स की।
जी। जी बिल्कुल। जी। और इतने ज़्यादा मुद्दे इस वक्त है कि जो एलपीजी के दाम बढ़ रहे हैं, पेट्रोल सौ रुपये कहीं कहीं पर शहरों पे चला गया है, तो विपक्ष के पास अच्छा मुद्दा होते हुए भी कहीं ना कहीं वो उनके जाल में फंस गए हैं। यही बात आप कह रहे हैं।
जी तो वही है ना, बात पूरे इसमें होनी थी, जैसे मुकेश अग्निहोत्री भी बार बार कह रहे हैं कि बात होनी थी महंगाई की, बात होनी थी किसानों की, बात होनी थी एलपीजी और पेट्रोलियम के रेट्स की, बात होनी थी ईंधन की बढ़ी हुई बढ़, लगातार बढ़ती कीमतों की।
जी। जी। महंगाई और किसानों की। किसानों की। जी। जी। जी।
लेकिन अब बात क्या हो रही है कि सदन में तो राज्यपाल के साथ बदसलूकी कर दी गई।
जी। गुंडागर्दी गुंडागर्दी देखने को मिली।
आज आज विधायक विक्रमादित्य और हंसराज के बीच गहमा गहमी हो गई।
जी।
आज सड़कों पर कांग्रेस के नेताओं ने बीजेपी के खिलाफ प्रदर्शन किया, किस किस लिए कि निलंबन किया गया है।
जी।
तो मुद्दे कहाँ हैं जनाब? ये तो आपका व्यक्तिगत मुद्दा हो गया, निलंबन का मुद्दा सरकार का और विपक्ष का एक तरह से देखा जाए तो व्यक्तिगत मुद्दा लगता है, जनता का मुद्दा कहाँ है इसमें?
जी बिल्कुल। जी। जी।
काफ़ी सारी भर्तियां हैं जिनके रिजल्ट्स पेंडिंग रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें और है जो इससे रिलेटेड है, कर्ज कर्ज रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि अब ऐसा कहें कि जयराम सरकार ही कर्ज ले रही है, पिछली सरकार ने नहीं लिया तो ऐसा भी नहीं है, लेकिन इसके लिए तो चर्चा तो करनी पड़ेगी आपको कि आप अपने रिसोर्सेज कैसे बढ़ाएं।
जी। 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 जी बिल्कुल।
तो ये चर्चा सदन में नहीं होगी तो कहाँ होगी मुझे बताइए?
जी। जी।
सड़कों पर होगी क्या?
जी।
सड़कों पर हम ये चर्चा करते रहेंगे ये लोग आपस में कि रिसोर्सेज कैसे बढ़ेंगे, सदन में होगी तो सदन में क्या हो रहा है इस समय?
जी। जी। जी हंगामा।
हंग, हंगामा।
जी। खैर आशीष जी, संवैधानिक पद की जब बात आती है तो राज्यपाल के साथ जो कुछ हुआ वो हम सब ने देखा, लेकिन जिस तरीके से अब हर बात पर अगर संवैधानिक पद का पद की जो बात आगे रखी जाए, जैसे उपाध्यक्ष हंसराज, उनके वीडियो फुटेज भी उस दिन देखे, कोई कार्रवाई नहीं हुई, सब ने उनका भी देखा किस तरीके से धक्का मुक्की हुई, लेकिन आज जिस तरीके से वो फिर से कह रहे हैं कि मेरे संवैधानिक पद पर उन्होंने जो है अपमान किया मेरे संवैधानिक पद का, और मेरे आपत्तिजनक वीडियो डाले जा रहे हैं सोशल मीडिया पे, तो कहीं ना कहीं संवैधानिक पद शब्द का ही इस्तेमाल इस तरीके से कैसे, किस तरीके से देखते हैं आप?
देखिए दो चीज़ें हैं। पहले पहली चीज़ ये है कि वो संवैधानिक पद पर तो मौजूद हैं क्योंकि उपाध्यक्ष हैं।
जी बिल्कुल, वो मानते हैं। जी।
अब देखिए आ, आपके ऊपर कोई अटैक करेगा तो आप उसको घेरने के लिए अपने सबसे बड़ा हथियार ब्रह्मास्त्र निकालेंगे, और हंसराज ने ब्रह्मास्त्र यही निकाला है कि मेरी तो संवैधानिक पोस्ट है।
जी। जी। जी, और वही उनके पास। जी।
उन्होंने आज मीडिया के साथ बयान में भी यही चीज़ें कही कि हंसराज हंस कोई विधायक मत समझिए आप, कोई भी आएगा और जाएगा मेरी जगह विधायक, लेकिन मैं एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर हूँ, मैं विधानसभा उपाध्यक्ष हूँ।
जी। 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 जी।
आप किस तरह की भाषा का, और भाषा तो मैं कहूँगा ये कांग्रेस और बीजेपी का खेल नहीं है, भाषा तो मतलब सोशल मीडिया पर देखते हैं आप सब लोग किस तरीके की दोयम दर्जे की भाषा का इस्तेमाल होता है।
जी।
इसीलिए केंद्र को कानून लाना पड़ रहा है, ओटीटी प्लेटफॉर्म और उसके लिए गाइडलाइंस निकाली जा रही हैं।
जी। जी। जी।
तो ये जो भाषा का है ना, कल कल मैं आपको एक और बात बताऊं कि पूरे प्रकरण को लेकर जो उनके ऊपर जो उन्होंने आज कहा, इस पर कल फेसबुक लाइव भी किया था हंसराज ने, पूरे प्रकरण को प्रकरण को लेकर उन्होंने उसमें सारी चीज़ें बताई कि ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, मुझ पर आरोप लग रहे हैं, मुझे धमकियां दी जा रही हैं।
जी। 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 जी।
इसके अलावा अब जो सारा प्रकरण चला है तो इसमें शायद पाँच दस मिनट पहले ही विक्रमादित्य सिंह ने भी एक फेसबुक लाइव करके अपनी बात कही है कि आज जो सारा घटनाक्रम हुआ तो उसमें उन्होंने यही कहा कि हम डरेंगे नहीं इनके दबाने से।
जी, कहीं ना कहीं कार्यकर्ताओं को भी संदेश दे रहे होंगे। खैर, अभद्र भाषा का जब इस्तेमाल का जो जब जिक्र होता है आशीष जी, तो कहीं ना कहीं उपाध्यक्ष जो है हंसराज जी का भी इसमें नाम कहीं ना कहीं जुड़ता है।
जी।
आपने हमने देखा जब हमने अभी जनमंच में हम देख रहे थे, वो पांवटा साहब विधानसभा में पहुंचे थे, वहां पर आईपीएच के जो एसडीओ है उनको उन्होंने किंग जॉन तक का कह दिया था। तो इस तरीके की अभद्र भाषा कहीं ना कहीं एक बीजेपी में चाहे वो सतपाल सत्ती हो या फिर हंसराज हो, उनके ऊपर कहीं ना कहीं इस तरीके के आरोप लगते आ रहे हैं और जनता देखती आ रही है कहीं ना कहीं ये चीज़ें।
देखिए, बिल्कुल, देखिए, इंसान दो अलग तरह के इंसान होते हैं।
जी।
आप कैमरे के सामने कुछ अलग होते हैं और कैमरे के पीछे आप कुछ अलग तरह के इंसान होते हैं।
जी। जी, और कभी वो आगे ले आ जाता है, कभी नेचुरली कभी आगे आ जाता है जो
कभी जी जी कभी कभी वो पकड़ लिया जाता है, लेकिन ये ज़ाहिर तौर पर बात है, जेपी जी आप भी हैं, मैं भी हूँ, कैमरे के आगे इंसान कुछ अलग रहता है और और पीछे अलग रहता है।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अलग। बिल्कुल।
होना क्या चाहिए तकनीकी तौर पर, आप कैमरे के पीछे जैसे हैं वैसा, जैसे सामने हैं आप कैमरे के, वैसे ही आप कैमरे के पीछे भी होने चाहिए।
जी। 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 राजनेताओं को खासकर मैं अगर देखूं तो
जी बिल्कुल, देखिए ना, आप तो उन्हीं से लेते हैं माननीय, जब शब्द आपके साथ लगा रहा लगाया जा रहा है माननीय, तो इसका कुछ मतलब है ना आखिरकार।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और हिमाचल में तो हमने ऐसे भी गांव देखे हैं, हमने ऐसे क्षेत्र देखे हैं जो उनको भगवान का दर्जा दिया जाता है। अगर नेता कभी घर किसी के दौरे पे आया है तो लोग हाथ धुलाकर उनके पे जिस तरीके से जितनी सेवा हो सके उतनी करते हैं। खैर, ये तो एक मेहमान के हमारे वहाँ पर संस्कृति है, लेकिन हमने देखा है कि भगवान का भी दर्जा दे देते हैं। और अगर माननीय इस तरीके से करने लगे, शायद ये रीत तब की चली आ रही हो जब राजा वीरभद्र के समय के नेता ये जब जाते होंगे शांता कुमार, और जिस तरीके जो कैमरे के आगे भी उसी तरीके से और पीछे भी उसी तरीके से, लेकिन इस तरीके से अब जो आजकल हो रहा है।
जी बिल्कुल, आप कभी किताबें पढ़ेंगे तो आपको देखने को मिलेगा, क्यों, क्योंकि जो पुराने नेता हैं वो आज बार बार कह रहे हैं कि राजनीति का एक स्तर होता है, राजनीति में एक अलग होता है।
जी। जी बिल्कुल। जी।
मैं आपको किस्सा सुनाना चाहूँगा कि देखिए, राजनीति अलग होती है, मुद्दों की राजनीति अलग होती है।
जी। जी।
शांता कुमार ने विधानसभा में खूब खरा खरा भाषण सुनाया और शायद वो तब सेंटर में थे, सेंटर की बात है, संसद संसद में उन्होंने ठीक खुर खरी खरी खोटी सुनाई और उसके बाद उन्हें एक सरकार का अपने हिमाचल का कुछ काम लेकर वहां जाना था, तो सदन में एक दो दिन पहले तो खूब खरी खोटी सुना चुके थे मंत्री महोदय को, तो वो डर रहे थे बहुत ज़्यादा कि मैं कैसे जाऊं मिलने अब कि, और मेरे को तो काम करवाना है अपने हिमाचल का।
जी। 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 जी।
तो जब गए तो उन्होंने, शांता ने अपने खुद जिक्र किया है इस बात का, तो वो गए और उन, उन उनको जब वो मिले और शांता जी ने जिक्र किया कि मुझे लगा था मैं तो बहुत डरा हुआ था।
जी। जी।
बोले देखो शांता, बात ऐसी है कि सरकार, पार्टी की सरकार होती है, सरकार की कोई पार्टी नहीं होती है।
जी। जी। जी बिल्कुल।
तो देखिए, इस चीज़ से हमें सीख ले, लेना चाहिए कि आपको एक विपक्ष के नेता जिनको आप खरी खरी भी सुना रहे हैं, लेकिन वो दो टूक अपने नियमों में साफ हैं कि पार्टी की सरकार होती है लेकिन सरकार की कोई पार्टी नहीं होती।
जी। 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 कोई पार्टी नहीं होती है।
तो ये चीज़ें हमें सीखनी है अभी।
जी। जी खैर, जब बात उन उन लोगों की चल रही है जो इतने दशकों से राजनीति में, हमारा तो शायद तब जन्म भी नहीं हुआ होगा जब से वो राजनीति में है, तो एक मुझे भी एक किस्सा याद आ रहा है, जब मैं पिछली बार, पिछले साल की बात है, मैं किसी दूसरे संस्थान में कार्यरत था, तो हमारे एक वरिष्ठ सहयोगी है, उन्होंने कोरोना के दौर में इन दोनों नेताओं के इंटरव्यू किए थे। तो उन्होंने आकर कहा कि आप भी हिमाचल से हो, तो मुझे इन दोनों नेताओं को देखकर, मैंने इनसे इंटरव्यू, मैंने मैंने कई इंटरव्यू किए हैं, वो बड़े वरिष्ठ थे, तो उन्होंने कहा कि मैंने कई लोगों के इंटरव्यू, लेकिन जो साफ और सटीक बातें यहाँ पर देखने को मुझे मिली इन दो नेताओं से, वो मैंने आज तक कभी नहीं देखी। शांता कुमार को उस दौरान उन्होंने इंटरव्यू किया था और उन्होंने सटीक तौर पर, चाहे बीजेपी का हो, बीजेपी के बारे में पूछा हो या किसी के बारे में, उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि मैं तो बीजेपी से तब के हम कार्यकर्ता है जब बीजेपी चार पांच सीटों के साथ सिमटती थी, लेकिन आज भी तो बिल्कुल साफ मन से कह देते हैं।
जी बिल्कुल, यही यही अंतर आ, आता जा रहा है धीरे धीरे, क्योंकि देखिए हंसराज भी मात्र चौंतीस साल के हैं, विक्रमादित्य पहली बार विधानसभा में चुनकर आए हैं और इन दोनों के बीच जिस तरह का घटनाक्रम हुआ, खैर युवा हैं दोनों, जोश दोनों में है, लेकिन आपको देखना आ, देखना चाहिए कि जोश में होश ना खोएं और आप युवा हैं पर आप माननीय भी हैं, तो आपको उन मर्यादाओं को बारे में भी गौर करना चाहिए, क्योंकि देखिए विक्रमादित्य जी ने जो कुछ भी किया हो आज, लेकिन हंसराज पर भी किस तरह के आरोप लगते रहते हैं उनकी शब्दावली को लेकर।
जी। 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 जोश में होश ना खो गंवा बैठे। जी। भी है। जी। जी। जी बिल्कुल।
एक इंसिडेंस आपको याद होगा, ओवरटेक करने को लेकर, गाड़ी को ओवरटेक करने को लेकर काफ़ी मामले ने तूल तूल पकड़ा था।
जी। जी। जी।
तो दोनों तरफ से वो है ना, इस हमाम में सब नंगे।
जी बिल्कुल, वो तो है, लेकिन इन कहीं ना कहीं इन नेताओं को जो पुराने अभिनेता है इनसे सीख लेने की बहुत ज़रूरत है और शायद सीखते भी होंगे, लेकिन जो दिखता है वही बिकता है। खैर आगे बढ़ते हैं। आज Himachal Pradesh विधानसभा के सदन में वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए 9,125 करोड़ रुपए का बजट का पारित भी, वो भी पारित किया गया। हिमाचल में कोरोना काल में सरकार के खर्चे बढ़ गए, ये भी सरकार ने कहा। ऐसे में इस बार अनुपूरक बजट में पिछले वित्त वर्ष की तुलना में ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है। इस चालू वित्तीय वर्ष का कुल बजट व्यय करीब अट्ठावन हज़ार दो सौ छप्पन करोड़ रुपए हो गया है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने सदन में अनुपूरक बजट पारित करने का प्रस्ताव, किस तरीके से देखते हैं आशीष जी अनुपूरक बजट को, आप अगर समझा सकें हमारे दर्शकों के लिए?
देखिए, अनुपूरक बजट सीधे शब्दों में कहें तो आपने जो साल का लेखा जोखा जो बजट आप पेश करते हैं उसमें आप बताते हैं कि हम कहाँ कितना खर्च कर रहे हैं, कितनी आय हुई थी, क्या क्या है, कितनी ज़रूरत है।
जी। कितनी ज़रूरत है, जी।
लेकिन होता क्या है, बीच में सरकार के खर्चे बढ़ जाते हैं, कहीं कुछ ज़रूरत पड़ती है।
जी। जी।
इस बार तो कोरोना भी बीच में बहुत भयंकर तरीके से आया, तो उस वित्तीय वर्ष में जिसमें आपने बजट पेश किया होता है और आपके खर्चे बढ़ जाते हैं, तो आप फिर से एक सप्लीमेंट्री बजट, जिसको अनुपूरक बजट कहते हैं, वो लाना पड़ता है।
जी। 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 जी।
क्योंकि देखिए सरकार ऐसे ही अपने खर्च बढ़ गए हैं तो ऐसे ही पैसे खर्च नहीं कर सकते।
जी। और इसे भी पारित करने की ज़रूरत पड़ती है, जिस तरीके से आप ध्वनि मत से।
जी जी जी, तो वैसे ही सरकार खर्च नहीं कर सकती पैसे, इसके लिए विधानसभा में मंजूरी लेनी होती है।
जी।
तो ये अनुपूरक बजट था, क्योंकि ये सेशन तो अभी ख़त्म होना है, फाइनेंशियल जो ईयर है वो अभी इकतीस मार्च को ख़त्म होगा, तो उससे पहले अगर आपके बजट में खर्चे बढ़ गए हैं और कुछ दिक्कतें हैं तो फिर से आप सप्लीमेंट्री यानी अनुपूरक बजट पेश करते हैं, जो कि इस बार भी किया गया है।
जी। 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 जी।
ये सामान्य सी चीज़ है, क्योंकि देखिए खर्चे तो आप भी कुछ सोच कर चलते होंगे कि हमारी तनख्वाह से मैं इतना ही खर्चे करूंगा, लेकिन महीने के अंत तक होता कुछ चीज़ें उलट हो जाती हैं।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी जी। जी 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 जी
तो वैसे ही यही कहानी सरकार की भी रहती है, क्योंकि सरकार का उदाहरण मैं आप, आपसे और हमसे ज़्यादा क्या आपको आसानी से बता दूं।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी, तो ये ये बात है।
खैर खैर आशीष जी, आज आपने ये पिछले तीन जब से हमारी CharchaAbhiAbhi कार्यक्रम शुरू आप तब से लेकर जिक्र कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं कांग्रेस को सरकार को कहने की ज़रूरत थी और अब पीछे बैकफुट पर दिखती नजर आ रही है। हमने उस दिन भी जिक्र किया था आशीष जी, अगर आपको याद हो, कि जब जिसके अगले जिस दिन ये पूरा प्रकरण हुआ, उनको निलंबित किया गया, आपने कहा कि कल अब देखना होगा, और कांग्रेस ने भी कहा था कि कल हम अब तय करेंगे बैठक में कि, तो यहाँ कहीं ना कहीं ये कांग्रेस के लिए ही जो है गलत साबित होता नजर आ रहा है कि अगर उन्हें लगता कि हमारे पांच विधायक बिल्कुल सही है, उन्होंने कुछ गलत नहीं किया, तो हो सकता था कि कांग्रेस के सभी विधायक उनका ही साथ देते, लेकिन अब वो बाहर बैठे रहते हैं, वो अंदर जाते हैं फिर बाहर आते हैं। इस तरीके से भी ये कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए गलत मैसेज जा रहा हो।
जी बिल्कुल, मैं आपको वही कह रहा हूँ कि देखिए दिक्कतें तो बहुत ज़्यादा है कांग्रेस के भीतर ही अपने आप में, वरना स्टेटमेंट में स्टेटमेंट में इतना बड़ा अंतर आना नहीं चाहिए था कि एक स्टेटमेंट कहीं से कुछ आ रही है, एक स्टेटमेंट कहीं से कुछ और आ रही है।
जी। जी। जी बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी।
तो देखिए निलंबन और वो सारी चीज़ें तो देखिए चलती रहेंगी अब, क्योंकि मामला काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुका है, आपको सदन भी तो चलाना है।
जी।
और ये मैंने आपको बार बार वही कह रहा हूँ कि ऐसे मौके बहुत ही विरले रहते हैं कि जहाँ सरकार को घेरना था वहाँ आप खुद ही घिर चुके हैं सारे प्रकरण में।
बिल्कुल। जी। हाँ जी। बिल्कुल।
क्योंकि देखिए बीजेपी तो मुद्दे भुनाने के में बहुत एक्सपर्ट पार्टी है, इसमें को, कोई दो राय किसी के बीच में नहीं है, कोई शक और सुबह भी नहीं है कि बीजेपी कैसे मुद्दों को भुनाती है।
जी। जी बिल्कुल। कोई दो राय नहीं है। जी। जी।
तो मुद्दे तो अभी भुनाने का मौका था विपक्ष के पास और हो रहा है बिल्कुल उल्टा, तो ऐसे ही चलता रहेगा।
जी। जी।
तो देखते हैं, हालांकि डेडलॉक टूट जाना चाहिए, मैं जैसा कि कह रहा हूँ डेडलॉक तो अभी तक टूट हुई जाता, पर ये थोड़ी हठधर्मिता ना ये सबके लिए भारी पड़ रही है।
जी। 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 कहीं ना कहीं ट्विटर पे एक दर्शक ने सवाल पूछा है कि सर क्या आपको नहीं लगता कि कांग्रेस को बड़ा दिल करके राज्यपाल के पास जाकर माफ़ी मांगनी चाहिए, इससे कहीं ना कहीं एक अच्छा संदेश कांग्रेस की तरफ से आम जनता के बीच जाएगा?
जी बिल्कुल, ये बहुत अच्छा सवाल किया।
जी।
देखिए मैं वही कह रहा हूँ, जोश में और मौके में कई बार जो है हीट ऑफ the emotion में बहुत सारी चीज़ें हो जाती है।
जी बिल्कुल। जी। जी, और कहीं ना कहीं जनता भी देखेगी कि नहीं, कहीं ना कहीं अब जिससे गलती सबसे होती है वो कोई खुदा नहीं है, वो भी ग- पार्टी है, वो भी इंसानों की पार्टी, तो वो जाएंगे तो कहीं ना कहीं जनता के बीच एक संदेश जाएगा कि नहीं झुक कर कोई गया है।
जी वही ना, आप देखिए गलती तो हो जाती है इंसान से ना, बात गलती से नहीं है, जो आप उसको भूल सुधार के लिए जो प्रायश्चित करने के लिए आप जितनी जल्दी कदम उठा लेते हैं वहां से आपकी स्वीकार्यता बढ़ती है।
जी। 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 बिल्कुल। जी बिल्कुल।
बस पूरा घटनाक्रम तो खैर हो चुका था जो होना था, एकदम कांग्रेस को चाहिए था कि आप तुरंत जाते और देखिए डायलॉग जो अंदर होता राज्यपाल महोदय के साथ वो तो खैर किसी के सामने नहीं आता कि अंदर क्या बातचीत हुई, लेकिन बाहर आके तो आप वही फॉर्मली स्टेटमेंट तो यही देखते कि हम राज्यपाल जी से मिले, हमने इनकी शिकायत की और हमने यही कहा कि ये सारा कार्यक्रम जो हुआ है वो बीजेपी की वजह से हुआ है, लेकिन फिर भी हम उनकी तरफ से भी अब हम खुद ही माफ़ी मांगते हैं आपकी।
जी। जी। जी जी। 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 जी।
देखिए चीज़ों को टैकल करने की तरीके होते हैं, यही तो पॉलिटिक्स है, और क्या पॉलिटिक्स है?
जी। जी बिल्कुल।
पॉलिटिक्स तो यही है। ये सवाल बहुत अच्छा है कि उन्हें बड़ा दिल दिखाते हुए तुरंत चले जाना चाहिए था और सरकार उस मामले के बाद पूरी तरह से बैकफुट में आती है।
जी। जी जी। जी, अनुज तोमर जी ने ये सवाल किया है। जी।
जी, सरकार पूरी तरह से उस मामले में बैकफुट में आती है, लेकिन वैसा हुआ ही नहीं।
जी।
अब मामला ही बहुत ज़्यादा, देखिए बहुत ज़्यादा दिन हो चुके हैं, 26 तारीख हो चुकी थी, कोई एक सारा घटनाक्रम हुआ था और आज क्या तारीख है, दो तारीख है, तो काफ़ी देर हो चुकी है।
बिल्कुल। जी। जी, कमल का एक ट्विटर पर ही सवाल उन्होंने किया है कि अगर इस वक्त आम आदमी पार्टी पूरी तरह से एक्टिव हो जाए तो उनके पास अच्छा मौका है दोनों ही पार्टियों को दरकिनार करने का।
देखिए मेरे नज़र में तो बहुत देर हो गई है, इतना नहीं है।
जी।
अब देखिए आपके विधानसभा चुनाव सर पर हैं, मतलब पॉलिटिक्स में वैसे तो साल एक साल से ज़्यादा का वक्त है, लेकिन देखिए छः महीने आठ महीने में तो उन उनके लिए रहते हैं जो पहले से एक्टिव होते हैं।
जी।
आपको तो यहाँ पर एक्टिव होना है, तो ऐसे तो चलेगा नहीं काम।
जी।
तो जितने एक्टिव वो उत्तराखंड में है उतने हिमाचल में उसका एक परसेंट भी एक्टिव नहीं है आम आदमी पार्टी।
जी।
तो ये सवाल मुझे लगता नहीं आम आदमी पार्टी के लिए अभी है। हाँ देखते हैं अगर वो कैसे मुद्दा उठा लेती है।
जी।
देखिए अगर आम अभी तक तो है भी नहीं और आम आदमी पार्टी आना ही चाहेगी हिमाचल में, तो वो मैं आपको सीधे तौर पे कहूँ उसके पास दो बुनियादी मुद्दे हैं, क्योंकि हम हाइड्रो पावर का हब हैं, बिजली हमारे यहाँ थोक में तैयार होती है।
अभी तक तो हमें नहीं दिखा कहीं पर कि उन्होंने। जी। जी बिल्कुल। जी। जी। जी।
तो देखिए दिल्ली तो में तो बिजली तो उन्होंने फ्री दे दी 200 यूनिट की, और दिल्ली दूर नहीं है, लेकिन हिमाचल बहुत दूर है अभी तक,
जी, और दिल्ली दूर नहीं है। जी। जी बिल्कुल, हिमाचल उनके लिए पहाड़ी रास्ता बिल्कुल साबित होगा।
पहाड़ी रास्ता है और समय लगता है।
दिल्ली से जिस तरीके दिल्ली वाले घूमने आते हैं उनको डर लगता है सड़क में हिमाचल की, उसी तरीके से उनको भी कहीं ना कहीं संभल कर चलना होगा और आगे की रणनीति जरूर बनानी होगी।
जी बिल्कुल, सर्पीली सड़कें हैं तो हिमाचल की, तो हिमाचल में आप उस गति से भाग नहीं सकते जिस गति से आपने दिल्ली में भाग लिए।
जी। जी। जी।
यहाँ
खैर जी आशीष जी, एक अंत में अब हम यही चाहेंगे कि अब कहीं ना कहीं हमें ये देखना होगा कि कल का क्या, किस तरीके से, क्या इसी तरीके से ये कहीं ना कहीं मुझे तो ये लगता है, अगर मैं अपने इससे कहूँ कि कल भी इस त-, कुछ और दिन इसी तरीके से जा सकते हैं कि कल भी वो विधायक आकर वहीं बैठ जाए, कांग्रेस के विधायक आए और कुछ देर तक जब तक कार्रवाई शुरू नहीं होती वहाँ पर बैठे रहें और फिर अंदर जाएं फिर बाहर आएँ। इसी तरीके से क्या कल का दिन भी रहने वाला है?
जी कल के दिन से पहले एक मैं छोटे कमेंट्स जो हमें आए हैं हम फटाफट उनको पढ़ लेते हैं सभी के कमेंट।
बिल्कुल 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 ज़रूर, आराम से मैं अगर इस तरीके से अच्छे जिन लोगों ने प्रतिक्रियाएं दी है हमारे।
अरे अरे सर आपके लिए पहला कमेंट डाला है मोहित वर्मा जी ने, नमस्ते जेपी सर, बहुत सुंदर लग रहे हो।
जी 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 बहुत शुक्रिया।
इसके अलावा पवन भारद्वाज जी लिखते हैं, हिमाचल में ना विपक्ष का काम है ना मौजूदा सरकार का, सरकार काम की है।
जी जी
देखिए जनाब पवन भारद्वाज जी, ऐसा तो नहीं चलता है कि ना पक्ष का, का काम का है ना विपक्ष का काम है, तो फिर काम कैसे चलेगा?
जी जी
देखिए काम का तो दोनों ही है कुछ ना कुछ, पर ऐसा है कि दोनों ही काम के नहीं है तो काम किससे चलेगा फिर?
जी बिल्कुल।
वही थर्ड विकल्प आम आदमी पार्टी तो हमारे पास है नहीं, हमारे पास थर्ड फ्रंट कभी चला भी नहीं है, एक बार चार पांच सीटें जीते थे, उसके अलावा तो कुछ है ही नहीं, या तो कोई निर्दलीय बनता है, तो उसमें आपके पहले सवाल में थोड़ी सी दिक्कत है।
जी। जी। जी।
चार साल होने को आए, लेकिन आज तक जो असली मुद्दे हैं उन पर कभी बात नहीं हुई।
जी।
यह हिमाचल वासियों के लिए बड़ी बदनसीबी की बात है।
जी बिल्कुल।
देखिए, ये तो आपने बात सही की, मुद्दों पर तो बात नहीं हो पाती है।
जी।
वही तो बात है ना, आप विपक्ष विपक्ष चलाते रहते हैं और बा, बात करनी है विपक्ष ने मुद्दों पर और फिर भी बात नहीं हो पा रही है।
जी। जी।
तो मैं आपके इस सवाल से तो सहम सहमत हूँ। उसके अलावा शाहिल शर्मा जी लिख रहे हैं, शिमला ग्रामीण विधायक बोले शिमला में रहते हो औकात में रहो नहीं तो कूट देंगे।
जी।
ये ऐसा आरोप लगाया है हंसराज जी ने कि भाई विक्रमादित्य ने ऐसा कहा, वही ये कमेंट लिख रहे हैं।
जी।
हमें इस बात की पुष्टि कर नहीं कर सकते कि भाई किसने क्या कहा, वो तो विक्रमादित्य सिंह ही जानते हैं और हंसराज ही जानते हैं कि दोनों के बीच में क्या बातचीत हुई और क्या गहमा गहमी हुई।
जी बिल्कुल। जी। जी।
विक्रमादित्य ने बिल्कुल अच्छी बात नहीं की, शब्द मोहित जी का ठीक नहीं है थोड़ा सा जो इन्होंने लिखा है।
जी।
तो देखिए ये थे कुछ ऐसे एक दो चुनिंदा कमेंट हमने लिए आज की बात में।
जी।
और दूसरा चलते चलते जो आपने सवाल पूछा था उसे ख़त्म करता हूँ।
जी। जी।
देखिए कल का दिन भी गौर करने वाला है कि अंततः ये गतिरोध टूटेगा कब।
जी बिल्कुल, यही सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है।
सारी सारी सभी से बड़ा ये सबसे बड़ा सवाल है।
जी।
और उससे भी बड़ा सवाल ये है कि विपक्ष कब माफ़ी मांगेगा।
जी। जी।
सरकार तो दो टूक कह दी कि हमने तो माफ़ी मांगी, हमने माफ़ी मांगी है जाकर।
जी। जी।
मैं वही बात कह रहा हूँ कि सरकार ने बोल दिया अपनी तरफ से, वही है कैमरे के पीछे किसने देखा कि क्या बातचीत हुई है, लेकिन सरकार ने तो इसी तरह से दिखाया कि हमने माफ़ी मांग ली है और आपको भी मांग मांग लेनी चाहिए।
जी बिल्कुल वही बात हुई। जी। जी बिल्कुल वही।
तो अब वही है, आप कब तक माफ़ी मांगोगे?
खैर रिंकू चौहान जी कुछ कह रहे हैं कि और कुछ नहीं है जनाब, हमारी इंसानियत खत्म हो रही है। खैर ये शायद इसी मुद्दे से जुड़ा इनकी बात होगी कि इंसानियत इन द सेंस इनका मतलब विधायकों से होगा कि कोई माफ़ी नहीं मांग रहा है।
जी वही वही बात है कि आपको दिल बड़ा नहीं कर, दिल बड़ा नहीं कर रहे, इंसानियत थोड़ी सी दिखा दीजिए।
जी। जी बिल्कुल। जी।
आज मुख्यमंत्री ने भी वही कहा और मुझे ठीक बात भी लगी वो कि देखिए आप लड़ना है तो हमसे लड़ लीजिए, आप कम से कम राज्यपाल महोदय का संवैधानिक पद है, लेकिन उनकी उम्र भी देखिए जनाब, उम्र किसी की अस्सी से ज़्यादा हो चुकी है, आप उनको देखिए।
जी। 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 जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी।
तो एक बात उन्होंने भी कही आज हंसराज ने, विधानसभा उपाध्यक्ष ने, कि जिस समय वो सारा घटनाक्रम चल रहा था और गमलों के पास फंसे हुए थे तो उनकी आंखें देखने लायक थी।
जी।
क्योंकि देखिए ये तो खुद राज्यपाल महोदय ने भी नहीं सो, देखा हो, सोचा होगा कि ये उनके साथ किया जाएगा, जबकि कुछ मुद्दा ही नहीं था।
जी।
वैसा मुद्दा तो हमने राजस्थान की तरह देखा नहीं कि वहाँ पर अध्यक्ष बात स्वीकार ही नहीं कर रहे हैं विपक्ष की, और जिस तरह का वहाँ पर मेजोरिटी को लेकर कुछ था, यहाँ पर तो क्लियर कट मेजोरिटी बीजेपी के पास थी, तो यहाँ उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि इस तरह की परिस्थिति होगी और उसमें उन्हें इन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा।
जी। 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 और कई जगह हमने देखा है आशीष जी कि कई राज्यों में राज्यपाल कुछ जो है कुछ बोल देते हैं, बड़बोले होते हैं कहीं पर राजनीति के लिए, तो इतने शांति से अपनी बात रखते हैं, कुछ एक्स्ट्रा जो है बोलते नहीं है। हमने जिस तरीके से हम देखें, हम चाहे महाराष्ट्र में देखें या फिर पश्चिम बंगाल में देखें, वहाँ जिस तरीके से आपस में, लेकिन फिर भी उन्होंने, सीएम साहब ने भी कहा कि राज्यपाल डरे हुए थे, सहमे हुए थे। तो खैर आगे बढ़ते हैं, समय की कमी है। आशीष जी, आपकी भी शिफ्ट कहीं ना कहीं ओवर हो गई है, फिर भी आप दर्शकों के लिए बैठे रहे और आपने अपने जी आपने अनुभव साझा किए और हमारे दर्शक भी हमारे साथ जुड़े।
चालीस मिनट पहले ओवर हो चुकी थी।
खैर आप सभी का बहुत धन्यवाद, आप लोग हमारे साथ जुड़े। और हिमाचल सहित आप देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप Himachal Abhi Abhi पर जा सकते हैं, Himachal Abhi Abhi देखते रहें। फिलहाल हमें इजाज़त दीजिए, नमस्कार।
आपके स्वास्थ्य का प्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल कांगड़ा हिमाचल।